हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे, स्वस्थ और मस्त होंगे। आज की इस वीडियो दोस्तों हम पढ़ेंगे एसएससी में पूछे गए प्रीवियस ईयर के भारतीय इतिहास के सही प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। जैसा कि पहले पार्ट में हम भारतीय इतिहास का टाइप फर्स्ट के क्वेश्चन को हम डिस्कस कर चुके हैं, इस वीडियो में दोस्तों हम भारतीय इतिहास के टाइप सेकंड के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे? ऋषभ देव थे। अगला प्रश्न है, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ जो है किससे संबंधित है? त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ बौद्धों का है ये। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? सही दृष्टि ये जैन धर्म का त्रिरत्न नहीं है। चौथा प्रश्न है, अजंता की चित्रकारी निम्नलिखित में से किससे प्रेरित है? अजंता की चित्रकारी दयालु बुद्ध से प्रेरित है। प्रश्न नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन संस्कृत का प्रथम व्याकरण विद्वान था? पाणिनि। प्रश्न नंबर छह है दोस्तों, गौतम बुद्ध कौन से गणराज्य के थे? गौतम बुद्ध जो है शाक्य गणराज्य के थे। अगला प्रश्न है, बुद्ध का अर्थ होता है ज्ञान प्राप्त होता है। बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? बुद्ध को प्रबोध बोध गया में प्राप्त हुआ था। निम्न में से कौन सा एक भारत में लिखित सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? वामसाथ पाकसिनी जो है ये सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है। बौद्ध धर्म निम्न में से किन मतों पर विश्वास करता था? बौद्ध धर्म जो है किन मतों पर विश्वास करता था? पहला वाला है दुनिया दुखों से भरी है, इस पर भी विश्वास करता था। दूसरा है लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होता है, ये भी इसमें भी विश्वास रखते थे। तीसरा है यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा। तो ए बी सी ये तीनों मतों पर ये जो विश्वास रखते थे। प्रश्न नंबर ग्यारह है, अलेक्जेंडर या सिकंदर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी। अलेक्जेंडर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी झेलम नदी के तट पर। अगला प्रश्न है, सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग किसके अधीन चला गया था? सेल्यूकस निकेटर के अधीन चला गया था। अगला प्रश्न है, उन स्तंभदार भवनों को क्या कहते हैं जिनमें बौद्ध भिक्षु पूजा करते हैं? चैत्य कहा जाता है। अगला प्रश्न है, इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? बुद्ध धर्म है। प्रश्न नंबर पंद्रह है, निम्न में कौन सा शासक बुद्ध का समकालीन था? बिंबिसार जो है बुद्ध का समकालीन था। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर सोलह है, बुद्ध के जन्म और उसके पूर्व जन्म की कहानियां किसमें संकलित की गई हैं? जातक कथाओं में। अगला प्रश्न है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित किया गया था? राजगृह में प्रथम बौद्ध परिषद आयोजित किया गया था। बुद्ध के प्रथम प्रवचन को क्या कहा जाता है? बुद्ध के प्रथम प्रवचन को धर्मचक्र पवन सुत्त कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बुद्ध, धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं, त्रिरत्न कहलाते हैं। मिलिंद पहो क्या है? मिलिंद पहो जो है बौद्ध ग्रंथ है।
निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है? दिगंबर जो है ये बौद्ध धर्म का संप्रदाय नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? जमाली। जमाली जो है महावीर का प्रथम शिष्य था। वर्धमान महावीर और किस नाम से विख्यात हैं? जेना के नाम से विख्यात हैं। तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? पद्म संभव थे। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? अशोक मौर्य का रुमनेई देई स्तंभ के द्वारा अंकित किया जाता है। प्रश्न नंबर 26 है, भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? बुद्ध के युग में। अगला प्रश्न है, जैन तथा बौद्ध धर्म के समय कितने आश्रमों की मान्यता प्राप्त हुई थी? चार आश्रमों की मान्यता प्राप्त हुई थी। अगला प्रश्न है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व कौन सा काल कहलाता है? धार्मिक उत्तेजना काल जो है छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल कहलाता है। अगला प्रश्न है, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? महावीर हैं। प्रश्न नंबर इकतीस है दोस्तों, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। मगध। अगला प्रश्न दोस्तों, उस गणतंत्र का नाम बताइए जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व जातियों का राज्य संघ था। वज्जी। अगला प्रश्न है, जैनियों द्वारा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामूहिक रूप से किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? अंग शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मुद्रा में गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था? धर्मचक्र मुद्रा में। कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित हैं? कैवल्य जो है जैन धर्म से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? अंगुत्तर निकाय जो है सोलह महाजनपदों का निकाय उल्लेख करता है। सोलह महाजनपदों में से किसकी राजधानी तक्षशिला थी? गांधार की राजधानी जो है तक्षशिला थी। अगला प्रश्न है, स्तूप शब्द गौतम बुद्ध के जीवन की निम्नलिखित किस घटना से संबंधित है? मृत्यु से संबंधित है। बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में किस शासन काल के दौरान विभाजित हुआ था? बौद्ध धर्म महायान और हीनयान कनिष्क के शासन काल के दौरान विभाजित हुआ था। अगला प्रश्न है, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन हैं? वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कणाद थे। बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? पाली भाषा में लिखे गए हैं। किसे एशिया का प्रकाश भी कहा जाता है? गौतम बुद्ध को एशिया का प्रकाश भी कहा जाता है। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? पावापुरी जो है वो गौतम बुद्ध से संबंध नहीं है। जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण आधारभूत सिद्धांत क्या माना जाता है? अहिंसा माना जाता है।
महर्षि गौतम का संबंध किस भारतीय दर्शन से है? महर्षि गौतम का संबंध न्याय दर्शन से है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सातवीं शताब्दी के प्रारंभ के साथ थानेश्वर और कन्नौज के सिंहासन पर कौन बैठा था? हर्षवर्धन बैठे थे। महावीर स्वामी महावीर स्वामी की शिक्षाओं के संकलन को क्या कहा जाता है? आगम सूत्र कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, डैश का युद्ध 326 ईसा पूर्व में सिकंदर महान द्वारा राजा पोरस के विरुद्ध लड़ा गया था। हाइडेस्पस हाइडेस्पस का युद्ध जो है 326 ईसा पूर्व में सिकंदर महान और राजा पोरस के बीच लड़ा गया था। अगला प्रश्न है, भगवान गौतम बुद्ध के जीवन काल के दौरान सातवीं और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितनी महान शक्तियां महाजनपद अस्तित्व में आई थी? सोलह महाजनपद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजशाही राज्यों में से एक नहीं है जो कि सातवीं और छठी शताब्दी के शुरू में ईसा पूर्व भारत में मौजूद है? वैशाली। सांख्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना किसने किया था? सांख्य दर्शन संप्रदाय की स्थापना कपिल ने किया था। प्राचीन भारत में कितने शक्तिशाली महाजनपद मौजूद हैं? सोलह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी साइट गौतम बुद्ध के जन्म से जुड़ी है? लुम्बिनी। धार्मिक ग्रंथ त्रिपिटक किस ग्रंथ से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु किसका पुत्र था? हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु जो है वो बिंबिसार का पुत्र था। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? नंद वंश का अंतिम शासक घनानंद था। हर्यक वंश से मगध के पहले शासक कौन था? हर्यक वंश से मगध के पहले का शासक बिंबिसार था। डैश चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी क्या थी? राजगृह थी। राजगृह जो है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी थी। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध की राजधानी पाटलिपुत्र को स्थानांतरित कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के अनुसार जीन शब्द का अर्थ क्या होता है? जैन धर्म के अनुसार जीन शब्द का अर्थ होता है विजेता। अगला प्रश्न है, बौद्ध स्थल वैशाली और नालंदा नालंदा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित हैं? बौद्ध स्थल वैशाली और नालंदा ये बिहार राज्य में स्थित हैं। अष्ट महास्थान का तात्पर्य बुद्ध के जीवन से जुड़े आठ महत्वपूर्ण स्थानों में से एक है। निम्न में से कौन सा स्थान उनमें से एक नहीं है? रायगढ़। रायगढ़ इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किसने वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ लिखा है? कणाद ने वैशेषिक दर्शन का मूल पाठ लिखा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से किस स्थल पर भगवान बुद्ध ने चार महान सत्य पर अपना प्रथम उपदेश दिया था? सारनाथ में इन्होंने प्रथम अपना उपदेश दिया था। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक एक शेयर दोस्तों हमें मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।